देखिए, अगर आपने मैट्रिक पास कर लिया हुआ है और आपको जो है इंडिया पोस्ट ऑफिस में काम करना है, जैसे कि ब्रांच पोस्ट मैनेजर के पद पे काम करना है, असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर पोस्ट के रूप में काम करना है, या फिर जो डाक सेवक होते हैं उनके पद पे काम करना चाहते हैं, तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया गुड न्यूज निकाला गया है। क्योंकि इंडिया पोस्ट ऑफिस में जीडीएस जो शेड्यूल टू है उसके तहत जो है लगभग तीस हज़ार इकतालीस पदों पे जो भर्ती प्रक्रिया है पूरी तरह से शुरू कर दिया गया है। और कमाल की बात यह है कि इसमें जो है किसी प्रकार का कोई भी आपका एग्जाम नहीं होगा, आपका जो है सीधी भर्ती यहाँ पे होगा, यानी कि मेरिट बेस पे जो है आपका सिलेक्शन यहाँ पे किया जाएगा। तो कैसे फॉर्म को फिल करना है, किस तरह से स्टेप बाय स्टेप जानकारी आपको हम प्रोवाइड करवाएंगे, जैसे कि नया रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, या फिर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको कैसे फॉरगेट करेंगे और किस तरह से फॉर्म को अप्लाई करेंगे, पोस्ट का जो प्रीफरेंस है आपको कैसे देना है, सभी जानकारी जो इस वीडियो में क्लियर करके बताएंगे। ये जो जीडीएस का ऑनलाइन इंगेजमेंट वाला पोर्टल है, यहाँ पे आप आएंगे तो देखेंगे कि यहाँ पे शेड्यूल टू के तहत तीस हज़ार इकतालीस पदों पे जो है भर्ती को लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन का ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह से नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। आपको हम बता दें कि शेड्यूल सेकेंड जुलाई 2023 के लिए जो है नोटिफिकेशन यहाँ पे रिलीज किया गया है, जिसमें लगभग तीस हज़ार चालीस पदों पे भर्ती होगी। यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है तीन आठ दो हज़ार तेईस से लेकर तेईस आठ दो हज़ार तेईस तक आप फिल कर सकते हैं और चौबीस आठ से लेकर छब्बीस आठ के बीच में आप जो है करेक्शन कर सकते हैं, किसी प्रकार का कोई आप गलती करते हैं। सैलरी के रिगार्डिंग हम बात करें तो इसमें जो है तीन प्रकार का पोस्ट होता है, बीपीएम का, एबीपीएम का और डाक सेवक। तो बीपीएम की हम बात करें तो बारह हज़ार से लेकर जो है उनतीस हज़ार तीन सौ रुपया और एबीपीएम और डाक सेवक की हम बात करें तो दस हज़ार से लेकर जो है चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपया यहाँ पे सैलरी देखने को मिलेगा। हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि कौन से पोस्ट के लिए आपको क्या काम करना होगा, तो यहाँ पे आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। नीचे आएंगे तो इसका जो एज लिमिट है वो सबसे ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि इसका जो उम्र है अठारह से लेकर चालीस साल के बीच में रहना चाहिए। हालांकि आपको छूट भी मिल जाएगा, आप एस सी एस टी से हैं तो पाँच साल, ओबीसी से हैं तीन साल, इस तरह से आप देखेंगे कि इनको कितना छूट मिलेगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो इसका हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने मैट्रिक पास कर लिया हुआ है किसी भी रिकॉग्नाइज स्टेट बोर्ड से या फिर आपने सीबीएसई वगैरह कहीं से भी पास आउट किया हुआ है तो आप यहाँ पे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और आपका जो इंग्लिश जो है ना, मैथमेटिक्स और इंग्लिश में कम से कम पास आपका होना चाहिए, कंपलसरी यहाँ पे रखा गया है। उसके साथ ही साथ जिस भी आप सर्कल के लिए अप्लाई करेंगे वहाँ का जो भी लोकल लैंग्वेज निर्धारित है हम आपको बताएंगे, वो लैंग्वेज जो है आपके मैट्रिक के बेसिस पे होना चाहिए, मतलब कि उसका जानकारी आपको होना चाहिए। इसके साथ ही साथ कंप्यूटर का नॉलेज, साइकिल का नॉलेज और लाइवलीहुड में काम करने का भी आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद हम रिजर्वेशन की बात करें तो यहाँ पे बताया गया, आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें तो आपका जो सिलेक्शन होगा, यहाँ आप देख सकते हैं कि जो मेरिट लिस्ट होता है, टेंथ के जो भी नंबर होते हैं ना, उस पर आपका मेरिट बनाकर यहाँ पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा और किस तरह से आपका ग्रेड पॉइंट मिलेगा इसकी भी जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड की गई है। नीचे आएंगे तो और भी जानकारी दिया गया है कि किस तरह से आपसे कम्युनिकेशन किया जाएगा और किस तरह से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको फॉर्म को फिल करना है, तो आप यहीं पे आकर जो है फॉर्म को यहाँ पे फिल कर सकते हैं। लेकिन फॉर्म को फिल करने से पहले सर्कल वाइज वैकेंसी देख लीजिएगा कि कौन से सर्कल में कितनी वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पे जाएंगे, सर्कल वाइज पोस्ट नोटिफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कौन से सर्कल में जो है कितनी भर्ती आई हुई है। टोटल आप भर्ती देखेंगे तो तीस से इकतालीस पदों पे भर्ती होगा और कौन से सर्कल में कितनी भर्ती है और उस वहाँ का लोकल लैंग्वेज क्या है आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप बिहार में अप्लाई करना चाहते हैं तो वहाँ का लोकल लैंग्वेज जो है आपका हिंदी होना चाहिए, मतलब हिंदी आपको पता होना चाहिए। कौन से कैटेगरी में कितनी भर्ती है और टोटल कितनी भर्ती है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। बिहार में केवल आप देखेंगे तो यहाँ पे लगभग जो है इस पदों पे भर्ती होने वाली है। तो इस तरह से आप जिस भी सर्कल और स्टेट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसकी जानकारी आप यहाँ पे जरूर देखेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए सर्कल वाइज जो है कौन से पोस्ट ऑफिस में भर्ती आई हुई है उसकी भी जानकारी निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको बिहार के अंदर दिखना है तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो बिहार के अंदर जो भी सर्कल है, ठीक है, जो भी सर्कल के लिए आप देखना चाहते हैं, डिवीजन के लिए देखना चाहते हैं, उस डिवीजन को आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि मान लीजिए मुझे सीवान के लिए देखना है तो सीवान यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, व्यू पोस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सीवान जैसे डिस्ट्रिक्ट के अंदर कौन से ऑफिस में, ठीक है, कौन से पोस्ट के लिए और कौन से कैटेगरी के लिए, ठीक है, कितनी भर्ती निकाली गई है और वहाँ का लोकल लैंग्वेज क्या है और पिन कोड क्या है, सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि सीवान डिवीजन के अंदर अमरपुर बीओ है जिसमें जीडीएस एबीपीएम की पोस्ट है, ओबीसी के लिए यहाँ पे रिजर्व रखा गया है और एक पोस्ट यहाँ पे रखा गया है। तो यहाँ पे ओबीसी के जो भी कैटेगरी से आएंगे वो यहाँ पे फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो इस तरह से जो है पोस्ट प्रीफरेंस भी आपको इसी का अकॉर्डिंग देना होगा। तो देख लीजिएगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर कौन से ऑफिस में कौन से पोस्ट के लिए कितनी भर्ती और कौन से कैटेगरी वाइज कितनी भर्ती निकाली गई है और वहाँ का लोकल लैंग्वेज क्या है। अगर आप सारी चीज़ को फुलफिल करते हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आप यहीं पे स्टेप वन रजिस्ट्रेशन करेंगे सबसे पहले, तो रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अपना जो दस डिजिट का मोबाइल नंबर होता है उसको डालकर वैलिडेट करेंगे। तो यहाँ पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी के माध्यम से इसको वेरीफाई करना होगा। फिर अपना ईमेल आईडी को भी वैलिडेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपका जो भी स्कूल का सर्टिफिकेट है उस पर जो भी आपका नाम है, मैट्रिक के सर्टिफिकेट पर उस तरह से नाम आपको टाइप करना है। फिर फादर का नाम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखना है, आपका जो भी जेंडर है उसको बतानी है कि आप कौन से जेंडर से आते हैं। ट्रांसजेंडर है तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। कम्युनिटी अपना बताएंगे कि आप जो है कौन से कम्युनिटी कम्युनिटी से आते हैं, मतलब कि आपका कैटेगरी क्या है, ठीक है। कौन से सर्कल से जो है जो सेकेंडरी स्कूल होता है यानी कि मैट्रिक होता है पास किया हुआ है, तो आप अपने हिसाब से अपने स्टेट को यहाँ पर सिलेक्ट कर देंगे, सर्कल को सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद आपने जो है मैट्रिक कब पास किया हुआ है उसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो भी कैप्चा आपको नजर आ रहा है इस कैप्चा को डालेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करें। तो जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे अपना जो है आधार नंबर लिखेंगे। अगर आप डिसेबिलिटी हैं तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको जो है अपना जो सेकेंडरी स्कूल का लैंग्वेज है जिससे आपने स्टडी किया हुआ है, मान लीजिए आपने मैट्रिक जो है हिंदी लैंग्वेज से किया हुआ है तो आप यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप कहीं काम करते हैं तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं करते हैं तो नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है अपना फोटो और यहाँ पे जो सिग्नेचर है उसको अपलोड करना होगा। फोटो का जो साइज रहेगा दो सौ इंटू दो सौ तीस पिक्सल में यहाँ पे रहेगा, पचास के बी से कम रखिएगा दो सौ डी पी आई में।
सिग्नेचर की हम बात करें तो यहाँ पे एक सौ चालीस इंटू साठ पिक्सल में रहेगा और 20 के बी से कम रहेगा 200 डीपीआई में, ठीक है। जेपीजी फॉर्मेट में आप इसको अपलोड करेंगे, उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी रजिस्ट्रेशन में डिटेल्स डाला हुआ है सभी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा, जिसको आप वेरीफाई करेंगे और यहाँ पे आपको टिक करने के बाद सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और उसके बाद यहाँ पे आपने जो भी सर्कल के लिए अप्लाई करने के सिलेक्ट किया हुआ है उसको सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे, मतलब जिस भी सर्कल के लिए आपको अप्लाई करना है, और उसके बाद यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अगर आपका भी मोबाइल नंबर ऑलरेडी रजिस्टर है तो आप यहाँ पे आएंगे, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पे आपको दिखाएंगे कि हमने एक मोबाइल नंबर डाला हुआ है और यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो बोल रहा है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है ना ऑलरेडी यहाँ पे इस मोबाइल नंबर से हो गया है। तो इसको आप फॉरगेट कर सकते हैं। फॉरगेट करने के लिए आपको के लिए आपको स्टेप वन रजिस्ट्रेशन पे जाना होगा, फॉरगेट रजिस्ट्रेशन यहाँ पे क्लिक करना होगा, ठीक है। अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब इस नंबर पे एक ओटीपी गया हुआ है, ओटीपी को डालेंगे, सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाने के बाद अगर आपने नया रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आपका फॉर्म आगे बढ़ जाएगा, और आपने पहले एक रजिस्ट्रेशन किया हुआ था जैसे कि प्रीवियस जो भर्ती आई हुई थी, तो आपको जो है अपना फॉरगेट करना होगा और फॉरगेट करने के बाद यहाँ पे सेकेंड फेज पे आपको जाना होगा, ठीक है। और यहाँ पे अप्लाई के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि आपने फॉरगेट अभी किया था और कौन से सर्कल के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। जो भी सर्कल में अप्लाई करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे, सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर से आपके नंबर पे ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद जो भी कैप्चा आपको नजर आ रहा है यहाँ पे डालेंगे, नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो एड्रेस डिटेल्स है यहाँ पे फिल करने के लिए आएगा। तो सबसे पहले अपना जो है कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पे भरेंगे और अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पे टिक करेंगे तो दोनों यहाँ पे सेम हो जाएगा, जिसमें आप अपना apartment number, street number, city, village, panchayat या फिर जो भी मंडल डिस्ट्रिक्ट होता है या फिर पिन कोड होता है आपको भरनी होगी। उसके बाद यहाँ पे पूछता है कि आपने जो है टेंथ जो है कौन से बोर्ड से पास आउट किया हुआ है, आपने बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड से पास आउट किया हुआ है या फिर बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड से पास किया हुआ है। जो भी बोर्ड से आपने पास किया होगा आप अपने मार्कशीट पर देख लेंगे, उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद रिजल्ट का टाइप आपको बतानी होगी कि मार्क्स है, परसेंटेज है, तो यहाँ पे मार्क्स ही सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है अपने जो सब्जेक्ट वाइज जो मार्क्स आपने लेकर आए हुए हैं मैट्रिक में उसको आपको भरनी होगी। जैसे कि आपने इंग्लिश में इतना नंबर लेकर आए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो उसके बाद हिंदी है कि मैथिली है कि उर्दू है आपको बताएंगे, उसमें आप कितना नंबर लेकर आए हैं। उसके बाद मैथमेटिक्स में आपका कितना नंबर है, उसके बाद साइंस में आपका कितना नंबर है, उसके बाद सोशल साइंस में आपका कितना नंबर है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे आपको संस्कृत भी देखने को मिल जाएगा। तो कई सारे लोग को जो है संस्कृत में यहाँ पे संस्कृत भी लेते हैं, तो चाहे तो संस्कृत सेलेक्ट कर सकते हैं। कई सारे लोग हिंदी, भोजपुरी, अरबिक लेते हैं, तो जो भी आप लिए हुए हैं मैट्रिक बेसिस पे उसको बताएंगे कितना नंबर लाए हैं। टोटल जो है सीजीपीए आपका यहाँ पे ऑटोमेटिकली ले लेता है। सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आपने जो है पहले बिहार सर्कल के लिए यहाँ पे अप्लाई करने के लिए सिलेक्ट किया हुआ है तो आपको देखने को मिलेगा। अब पूछ रहा है कि बिहार में कौन से डिवीजन के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। अपना जो है डिवीजन, डिवीजन को सिलेक्ट करना है। जैसे कि मान लीजिए मुझे सीवान में भरनी है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे सीवान को सिलेक्ट करूँगा इस तरह। अब यहाँ पे आप जैसे ही सीवान डिवीजन सेलेक्ट करेंगे तो सीवान में जितने भी भर्ती है ना आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि जितनी भी पोस्ट ऑफिस में भर्ती आई होगी वो जानकारी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और इसके सामने कौन सी पोस्ट है, कौन से कैटेगरी के लिए है, कितनी सैलरी है और साथ ही साथ कौन सा लैंग्वेज यहाँ पे आपको मैट्रिक में चाहिए, ये सभी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप इसको यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट करके देख सकते हैं। सीवान सर्कल में जो है काफ़ी सारे पोस्ट ऑफिस में यहाँ पे भर्ती आई हुई है जिसकी जानकारी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे पोस्ट प्रेफरेंस आपको देना है तो जिसको भी आपको फर्स्ट में देना है उसको आप फर्स्ट लिखेंगे, जिसको आपको सेकेंड में देना है सेकेंड लिखेंगे। आप इसको अल्टरनेटिव भी कर सकते हैं, जैसे कि थर्ड में इसको देना है, फोर्थ में आपको इसको देना है, सिक्स्थ में आपको इसको, फाइव में इसको देना है, सिक्स्थ में आपको इसको देना है। तो इस तरह से आपका जो भी पोस्ट प्रेफरेंस है आप अपने अनुसार इसको बता सकते हैं कि कौन से जो है पोस्ट को आप प्रेफरेंस देना चाहते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा जो भी आप कैटेगरी से आते हैं तो कैटेगरी जरूर देखिएगा यहाँ पे। जैसे कि मान लीजिए हम ओबीसी का फॉर्म फिल कर रहे हैं तो यहाँ पे देखेंगे तो अनरिजर्व में तो कोई अप्लाई कर सकता है, ठीक है, ये अनरिजर्व के लिए है तो कोई अप्लाई कर सकता है, लेकिन एसी में केवल एसी ही अप्लाई करेगा, ठीक है। उसके बाद और भी हम देख लेते हैं कि ओबीसी में है कि नहीं है। देखिए सारे जो है अनरिजर्व में है, ठीक है, और एबीपीएम का पोस्ट है, कहीं कहीं बीपीएम का पोस्ट है, तो इसको आप देखेंगे। उसके बाद यहाँ पे और भी आप देखेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट करके, तो आपके लिए अगर कोई भी पोस्ट होगा यूआर के लिए तो यूआर तो में सभी अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए कोई रिजर्वेशन नहीं रखा जाता है। तो आप देख लीजिएगा जिसके भी लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट प्रेफरेंस को आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं एसटी के लिए यहाँ पे एससी के लिए अप्लाई नहीं कर सकता तो इसको मैं छोड़ दूंगा, ठीक है। अनरिजर्व के लिए मैं आप अप्लाई कर सकता हूँ तो यहाँ पे उसकी जानकारी मैं भर सकता हूँ। तो इस तरह से जो है जानकारी आपको भरनी होगी, जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप यहाँ पे पोस्ट प्रेफरेंस यहाँ पे दे सकते हैं। आपको जो है आपका सर्कल और डिवीजन यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे डिक्लेयर करना है और डिक्लेयर करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपका सबमिट इस तरह से हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ जानकारी आपने पहले भरा था और कुछ जानकारी आप दिए हुए हैं, तो सारा जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपने कौन कौन से पोस्ट प्रेफरेंस दिया हुआ है, जैसे कि फर्स्ट में, सेकेंड में, थर्ड में, फोर्थ में और फिफ्थ में आपने जो भी प्रेफरेंस दिया हुआ है, आप चाहें तो कितने भी प्रेफरेंस दे सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपके लिए है। और उसके बाद प्रेफरेंस देने के बाद आपको लगता है कि हमने जो भी प्रेफरेंस दिया हुआ है सही है तो आप यहाँ पे इसको प्रिंट कर लेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपका पेमेंट लगने वाला होगा तो इसके बाद जो है आपको पेमेंट करना होगा। जैसे कि मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि यहाँ पे आप आएंगे तो देखेंगे तो इसमें बताया गया है कि अगर आप कौन से कैटेगरी से आते हैं तो आपको कितना पेमेंट करना है। अगर आप जनरल ई डब्ल्यू एस से हैं तो आपको सौ रुपये का पेमेंट करना है, बाकी किसी को कोई भी पेमेंट नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं ओबीसी से आता हूँ तो मुझे कोई भी पेमेंट नहीं करना है, इसलिए पेमेंट वाला जो है पेज पे हमें नहीं ले जाया गया, यानी कि हमें पेमेंट नहीं करना है। अगर आपको पेमेंट करना होता है, जैसे कि आप जनरल है ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो आपको पेमेंट करना होगा, तो इसके लिए आप जो है सौ रुपये का पेमेंट करेंगे। यहाँ पे फी पेमेंट का ऑप्शन इसके बाद आपको मिलता है, इस पर आप क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर जो है यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। देखिए हमारा जो पेमेंट है यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी एप्लीकेशन फ़ी हमें नहीं देना है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी प्रोवाइड करवा दिया है किस तरह से फॉर्म को अप्लाई करना है। फॉर्म को अप्लाई करने के बाद दोस्तों आपको वेट करना होता है, ठीक है। आपका जो है मेरिट लिस्ट आता है, जैसे कि जो भी आपका आ, मतलब कटअप लिस्ट है वो आता है, उसमें अगर आपका नाम आता है तो आपको जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाने जानी होती है और उसके बाद आपका सिलेक्शन यहाँ पे किया जाता है। इसमें किसी प्रकार का कोई भी एग्जाम नहीं होता है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।